दोस्तों, आप सभी को देश के तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की बधाई और आने वाले कल के लिए शुभकामनाएं। आज मात्स्यिकी के क्षेत्र में योगदान दे रहे सभी लोगों के लिए बहुत ही गर्व की बात है कि भारत सरकार के द्वारा हम सबों के चहेते Dr. S Ayyappan को वर्ष 2022 के Padma Shri पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। Dr. S Ayyappan, जिनका पूरा नाम डॉक्टर सुब्बाना Ayyappan है, मात्स्यिकी के क्षेत्र में किसी परिचय के मोहताज नहीं है। फिर भी मैं जितनी जानकारी प्राप्त कर सका हूँ उनके बारे में उतना आपको देने का प्रयत्न करता हूँ। Doctor Ayyappan college of fisheries Mangalore से वर्ष 1975 में मात्स्यिकी में स्नातक की परीक्षा बीएफएससी तथा वर्ष 1977 में एमएफएससी की परीक्षा पास किए। वर्ष 1988 में वे बेंगलोर विश्वविद्यालय से पीएचडी प्राप्त किए। उनका मुख्य विषय fisheries, मीठे जल में मछली पालन और जलीय माइक्रोबायोलॉजी रहा है। कृषि के क्षेत्र में कार्य कर रही अग्रणी संस्थान भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद या आईसीएआर में वे 1978 से ही कार्यरत है। अपने कार्यकाल में वे मात्स्यिकी के तीनों बड़े संस्थानों जैसे C I F R I CIFRI Barrackpore Kolkata, C I F A CIFA Bhubaneswar तथा C I F E CIFE Mumbai के निदेशक के पदों को सुशोभित कर चुके हैं। बाद में वे आईसीएआर के डीडीजी या डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल मात्स्यिकी और फिर आईसीएआर के डीजी या डायरेक्टर जनरल और साथ में भारत सरकार के सचिव कृषि अनुसंधान एवं शिक्षा बनाए गए। आईसीएआर के इतिहास में पहली बार मात्स्यिकी के किसी वैज्ञानिक को डीजी के पद पर जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। वे केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय इम्फाल के कुलपति कुलपति के रूप में भी कार्य किए हैं। जब हैदराबाद में राष्ट्रीय मात्स्यिकी विकास बोर्ड या एनएफडीबी को प्रारंभ किया गया तो डॉक्टर Ayyappan उसके पहले मुख्य कार्यकारी बनाए गए थे। एनएफडीबी आज आप जानते हैं कि देश में मात्स्यिकी के विकास में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। वर्तमान में doctor Ayyappan National Academy of Agriculture Sciences NAAS के उपाध्यक्ष हैं। साथ ही ये member board of trustee crop and environmental science division CESD International Rice Research Institute Philippines भी हैं। उनके द्वारा 200 से अधिक शोध पत्र तथा कई पुस्तकों का प्रकाशन किया गया है, जो मात्स्यिकी के क्षेत्र में मार्गदर्शन की भूमिका निभा रहे हैं। उनके नाम से दो पेटेंट भी हैं। उन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी, जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर तथा कृषि विश्वविद्यालय धारवाड़ के द्वारा उन्हें डीएससी की भी डिग्री प्रदान की गई है। इसके अतिरिक्त उन्हें Zahoor Qasim gold medal, ICAR award for best team research, special ICAR award, ZSI gold medal, NAS recognition award, doctor VG Jhingran gold medal, professor H P C Shetty award for excellence in fishery research and development, doctor S R Bhargava gold medal, doctor S L Hora gold medal इत्यादि प्रदान किया गया है। उनका कैरियर एक तरह से देखा जाए तो उपलब्धियों से भरपूर रहा है। डॉक्टर Ayyappan मृदुभाषी और टीम वर्क की भावना से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं। झारखंड राज्य को उनका स्नेह एवं मार्गदर्शन हमेशा मिलता रहा है। वर्ष उन्नीस सौ दो हज़ार तेरह चौदह में रांची के किसान प्रशिक्षण केंद्र शालीमार में केज कल्चर के डेमो केज का उद्घाटन उनके कर कमलों से कराने का सौभाग्य झारखंड के मत्स्य निदेशालय को प्राप्त हुआ। अन्य अवसरों पर भी जब भी वे बिरसा कृषि विश्वविद्यालय या पलांडू स्थित बागवानी शोध संस्थान या राल एवं गोंद शोध संस्थान नामकुम के कार्य से रांची आते तो मात्स्यिकी की चर्चा अवश्य करते और झारखंड में हो रहे कार्यों की जानकारी प्राप्त करते। उनके Padma Shri मिलने से मात्स्यिकी के क्षेत्र में कार्य कर, कर रहे सभी वैज्ञानिकों, शोधार्थियों, शिक्षकगण, पदाधिकारीगण, मात्स्यिकी के जुड़े क्षेत्र से जुड़े सभी उद्यमी, मत्स्य पालक और राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनके प्रशंसकों में हर्ष एवं उल्लास का संचार हो रहा है। Dr. S. Ayyappan को Padma Shri प्रदान करने के लिए भारत सरकार का बहुत बहुत धन्यवाद।